खनियाधाना में निकला भव्य बजरंग दल का शौर्य पंथ संचलन। नगर के प्रमुख मार्गों पर लोगों ने पुष्प वर्षा कर किया स्वागत। हिंदुत्व की गर्जना, हाथों में भगवा ध्वज, धाम नगर के प्रमुख मार्गों से निकले सैकड़ों की संख्या में बजरंगी। बजरंग दल का शौर्य पंथ संचलन गत दिवस नगर के टेकरी मंदिर प्रांगण से प्रारंभ होकर नगर के प्रमुख मार्गों से होता हुआ वापस टेकरी मंदिर प्रांगण में आकर समापन हुआ। शौर्य पथ संचलन में संगठन के कार्यकर्ता हिंदुत्व की गणवेश में हाथों में भगवा ध्वज लेकर देश का बल बजरंग दल और जय श्री राम व एक ही नारा एक ही नाम जय श्री राम के नारों से आसमान को गुंजायमान करते हुए निकले। जहां मार्ग में कई जगह लोगों द्वारा पुष्प वर्षा की गई, जगह जगह बजरंग दल के शौर्य पथ संचलन में माध्यम से लोगों को ये बताना उद्देश्य था कि परम पूज्य डॉक्टर हेडगेवार ने कहा है कि हम बस यही चाहते हैं कि हमारा पवित्र हिंदू धर्म तथा प्रिय हिंदू संस्कृति संसार में गौरव के साथ परम जीवन को प्राप्त करे, किंतु हमारा धर्म तथा संस्कृति कितनी ही श्रेष्ठ क्यों ना हो, यदि हमारे पास उनकी रक्षा के लिए आवश्यक शक्ति नहीं है तो इसका कोई महत्व नहीं है। इस विचारधारा को आत्मसात कराने के लिए जिला पिछौर मध्य भारत प्रांत के द्वारा खनियाधाना नगर के प्रमुख धार्मिक स्थल टेकरी मंदिर के प्रांगण में ये आयोजन किया गया। कार्यक्रम के दौरान जानकारी देते हुए मध्य प्रदेश शासन के पूर्व मंत्री भैया साहब लोधी ने बताया कि हमारे देश का विकास सिर्फ और सिर्फ हिंदुत्व की विचारधारा को आत्मसात करने पर ही संभव है। हमारे देश की नींव का पत्थर हिंदू है। जब भी देश पर संकट आया है, चाहे वह प्राकृतिक आपदा हो या दुश्मन देशों का आक्रमण, हमारे सैनिक के रूप में देवदूत बनकर हिंदू शेर बजरंग दल एवं संघ कार्यकर्ता के रूप में दुश्मनों का डट कर सामना किया है। हमारे देश की मिट्टी में हिंदुत्व की सुगंध समाहित है। भारत माता के चित्र पर हिंदुत्व रूपी पुष्प उनके चरणों को शोभायमान करते हैं। खनियाधाना से शिवकांत सोनी की रिपोर्ट।